Bareilly के भोजीपुरा थाना इलाके में गुरुवार को सुबह कोहरे का कहर देखने को मिला। नैनीताल हाईवे पर गांव जांदौपुर के पास में कोहरे के चलते 7 गाड़ियां आपस में टकरा गई। हादसे में निजी मेडिकल की छात्राएं समेत 26 लोग घायल हो गए। जानकारी मिलने पर पहुंची पुलिस ने घायलों को अस्पताल पहुंचाया। 3 घायलों की हालत गंभीर बताई जा रही है। हादसे के बाद हाईवे पर जाम लग गया। पुलिस ने क्षतिग्रस्त वाहनों को हटवाकर यातायात सुचारू कराया। गुरुवार सुबह शहर में कोहरा नहीं था, लेकिन गांव के इलाकों में कोहरा छाया रहा, जिससे दृश्यता काफी कम थी। मिली जानकारी के मुताबिक सुबह करीब 8 बजे गांव जादवपुर के पास में हाईवे पर कार से एक वाहन पीछे से टकरा गया। इसके बाद पीछे से आई कई गाड़ियां आपस में भिड़ गई, जिसमें बसें और वैन भी शामिल थी। इसके बाद पीछे से आई जब गाड़ियां आपस में भिड़ी तो निजी मेडिकल कॉलेज की बस भी उसमें टकरा गई। हादसे के बाद घटनास्थल पर चीख पुकार मच गई। गांव के लोग दौड़कर मौके पर पहुंच गए और वहां जो लोग फंसे थे उन्हें निकालने की प्रक्रिया शुरू की गई। इसके बाद जैसे ही जानकारी थाना पुलिस को मिली तो घायलों को अस्पताल में भर्ती कराने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई। टक्कर होने के बाद कुछ वाहन हाईवे पर पलट गए, जिससे जाम भी लग गया। पुलिस ने दुर्घटनाग्रस्त वाहनों को वहां से हटवा दिया। इसके बाद यातायात सुचारू हो सका। सीओ हाईवे नितिन कुमार ने बताया कि घने कोहरे के चलते 6 से 7 वाहन आपस में टकरा गए। पुलिस ने तुरंत मौके पर पहुंचकर घायलों को अस्पताल पहुंचाया और सभी की हालत खतरे से बाहर है।
हाईवे पर थाना भोजीपुरा अंतर्गत जादवपुर के पास घने कोहरे के कारण 6-7 वाहन आपस में टकरा गए। पुलिस द्वारा तत्काल मौके पर पहुंचकर घायलों का रेस्क्यू किया गया तथा सभी घायलों को हॉस्पिटलाइज कराया गया। इसमें कुल 3 व्यक्ति घायल हैं जो कि पूरी तरह खतरे से बाहर हैं। कानून व्यवस्था संबंधी कोई समस्या नहीं है। हाईवे पर ट्रैफिक सुचारू रूप से चल रहा है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।